ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अजय प्रताप सिंह और आज हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में हमारे साथ हैं धर्मराज सिंह जी, जो समाजवादी पार्टी से बाराबंकी सदर से विधायक हैं, जिनसे हम बात करेंगे कि गांव की जरूरत क्या है, गांव की मौजूदा स्थिति क्या है और गांव के लिए क्या होना चाहिए। विधायक जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। इस समय मौजूदा जो स्थिति है देश की, उसमें आप गांव को किस स्थिति में मानते हैं?
गांव के हालात इतने बुरे हैं कि ये जो सरकार आई है, अभी इन्होंने कहा था कि हम किसानों की आमदनी दुगनी करेंगे। दुगनी का हाल ये है कि आप यकीन कीजिए कि हिंदुस्तान के सभी प्रदेशों में यूरिया का रेट दो सौ पंचानवे रुपया है। उत्तर प्रदेश, जिस प्रदेश ने तिहत्तर सांसद बीजेपी को दिए, 325 विधायक दिए हैं, वहां तीन सौ सत्ताईस रुपया प्रति बोरी अलग से किसानों से लिया जा रहा। कह रहे हैं कि हम गांव की तरक्की कर रहे हैं, दुगनी आमदनी कर रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि उर्वरक पे रोज दाम बढ़ रहे हैं। अभी 18 जनवरी से पैसे बढ़ा दिए। आलू का हाल आप देख रहे हो, आलू किसानों के लिए क्या हुआ ये हमसे बेहतर आप सब जानते हो, क्योंकि आप चौथा स्तंभ हो संविधान का। आज की सरकार केवल केवल लोगों को ख्वाब दिखाती है। अब आप बताइए, किसान जो धरती का सीना चीर के कहीं ना कहीं से पेट पालने के लिए, हमारे लिए दो जून की रोटी पैसा कौड़ी रुपया से कोई जीत कुछ नहीं होना, जीवन नहीं चलना। किसान खून पसीना मिला के मिट्टी में सान के हमारे लिए रोटी अनाज पैदा करता है, उनके साथ भी छल किया जा रहा है। ये बड़ी दुखद बात है। किसान बहुत परेशान है, पूरी तरह टूट चुका है। कभी ओलावृष्टि हो जाती, कहीं क्या हो जाता। तो इससे किसानों के साथ एक तो दुगनी आमदनी में बत्तीस रुपया ए सी टी एन नाम का एक टैक्स लगा दिया उत्तर प्रदेश सरकार ने। बत्तीस रुपया बोरी हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में महंगी है यूरिया। ऐसे दुगनी आमदनी हो रही। ये है गांव का परिवेश।
जब पंचायत को लेके भी काफी वादे किए गए और अगर बात ओडीएफ की हो तो ओडीएफ व्यवस्था को आप कहां तक जमीनी हकीकत पे मानते?
ओडीएफ के लिए तो हमने सदन में भी अपनी बात उठाई थी। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार इसी सत्र में बनी थी, पहला सदन चला था, माननीय राज्यपाल जी के भाषण पे हम बोलने का हमको मौका मिला था। ओडीएफ पे हमने सरकार को चेताया भी था और सरकार को सुझाव भी दिया था और मैंने कहा भी था कि ओडीएफ पूरी तरह से फेल है। गांव के अंदर अधिकारी लोग सुबह सुबह जाते हैं, मजबूरी है उनकी, गांव के अंदर जाते हैं और वहां पे होता क्या है कि गांव वाले बहुत नाराज और लड़ाई करते हैं। अधिकारियों से काम लेना चाहिए, वो सुबह छह बजे पांच बजे गांव जाएं, उसके बाद दस बजे फिर ड्यूटी पर आवें, तो कैसे काम करेंगे। एक दूसरा ओडीएफ कहीं है ही नहीं, किसी गांव में चले चलिए, हम लखनऊ में आपके साथ बैठे हैं, सुबह शाम किसी दिन हम दोनों निकल लें, आप देखिए कि गांव के अंदर की महिलाएं हों, पुरुष हों, बच्चे हों, सब लोटा लेके तो डिब्बा लेके, टीन का या प्लास्टिक का डिब्बा लेके बाहर जाते हैं। ओडीएफ बहुत अच्छी बात है, स्वच्छ भारत होना चाहिए। स्वच्छता से हमारा मस्तिष्क और शरीर सब स्वच्छ रहता है, सब कुछ अच्छा है, सोच अच्छी है, काम करने का तरीका गलत है। गांव के गरीब आदमी के पास घर नहीं, खाने के लिए रोटी नहीं, और उससे आप कहते हो कि हम सहयोग करेंगे, बारह हजार रुपया बाद में देंगे, पहले आप शौचालय बना लो। कौन सा ओडीएफ है? गरीब आदमी पहले शौचालय बनाएगा कि पेट में खाना जाए फिर शौचालय शौच जाने के लिए उसको मौका मिले। तो सबसे बड़ी बात है सरकार की जो योजनाएं हैं हमारी खुद नहीं समझ में आती। अगर देना ही है तो आप बारह ही हजार दे रहे हो, चार चार हजार के तीन किस्तें दे दो पहले से एडवांस में। गरीब आदमी कहाँ से बना लेगा बारह हजार रुपये? मान रहा हूं कि मुझे यकीन भी है पूरी तरह से, हम ये भी मैं महसूस कर रहे हैं कि सरकार उसमें सहयोग कर रही कि आप अपना बना लो, लेकिन आप बताइए सौ रुपया, नब्बे रुपया, एक सौ बीस रुपया, एक सौ तीस रुपया मौरंग बालू दाम क्या है? वहां से ओडीएफ में गांव बन जाएगा शौचालय? पहली बात, दूसरी जागरूकता, तीसरी बात जनता के पास खाने के लाले पड़े हुए हैं और पहले शौचालय कहाँ से बना लेगा? मजदूरी लग नहीं रही, डकैती कैसे बढ़ी? क्या डकैत कोई योगी जी लेके नहीं आए हैं मुख्यमंत्री बनने के बाद? बेरोजगारी की वजह से डकैती बढ़ी। लोगों बच्चे भूखों मरने लगे तो डकैती नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? इधर डकैती बहुत दिन से बंद थी। ये बात आपसे छिपी नहीं है कि डकैती बहुत कम होती थी। हम ये नहीं कहते कि सरकार डकैतों को लेके आई, ये जरूर कहते हैं जब बेरोजगारी बढ़ी, बच्चे भूखे मर रहे हैं, तो एक बेरोजगार आदमी चोरी डकैती छिनैती सब करेगा, उसको कोई रोक नहीं सकता जब तक बेरोजगारी नहीं खत्म होती।
ये चौदहवां वित्त सरकार ने लागू किया, जो सीधे सीधे जाना चाहिए था पैसा जो भी जा रहा है, लेकिन इन्होंने ब्लॉक में हिसाब किताब रखने के लिए अब तक किसी व्यक्ति की नियुक्ति नहीं की, जिसकी वजह से शायद ग्राम प्रधान कुछ ना कुछ देने के लिए मजबूर से हो रहे हैं।
ग्राम प्रधान देने के लिए मजबूर क्या है? काम हो ना हो, शुरुआती एस्टीमेट में दस परसेंट अगर कोई नहीं देता है तो ना एडीओ पंचायत, ना ग्राम विकास अधिकारी, ना ग्राम पंचायत अधिकारी, ना डीपीआरओ स्तर पे कहीं भी उसकी कोई फाइल नहीं चलती। पहली बात। दूसरी बात, जैसे कि है अभी आपको दिखाई ने कहा कि हम रिबोर कराने का हैंड पाइपों का प्रधानों को पूरा अधिकार देते हैं। योजना अच्छी थी लेकिन हकीकत में उतार नहीं पाए। प्रधान परेशान है, छह हजार रुपया नल में लगना है, अभी अब वो कहता है आईडी जनरेट करना है। मैंने सदन में भी ये बात कही थी कि आईडी जनरेट कराने के नाम पर पैसा वसूला जा रहा है प्रधानों से। छोटी छोटी पंचायतों में साल में एक आध डेढ़ लाख रुपया जाता है, सारा पैसा उससे लेना चाहते अधिकारी, तो कहां से वो काम कर पाएगा? किसी भी योजना में कहीं भी, अब हम थोड़ी कह रहे हैं, कहे तो उनके मंत्री रहे कि जो काम पांच सौ में होता था वो पांच हजार में हो रहा है। हम समाजवादी कहने की कोई जरूरत नहीं समाजवादियों को, उन्हीं के पार्टी के मंत्री और कद्दावर मंत्री खुले मंच से उन्होंने कहा पांच सौ वाला काम पांच हजार में हो रहा है।
किसानों के साथ, प्रधानों के साथ, नौजवानों के साथ, जो हो रहा कहीं छिपा नहीं है। सोच अपनी लेके हर आदमी आता है जब उनको हम, हमारी जनता मौका देती है कि आप हमारे लिए काम करो, और उस सोच में कहीं भी तो कुछ कोई एक रास्ता दिखाई पड़ जाए। अभी शिक्षा के क्षेत्र में आप देख लीजिए, आप कृषि पूछ रहे हैं गांव पे, हम शिक्षा के क्षेत्र की बात करते हैं। दो सन 2017 मार्च से तक, मार्च में माननीय योगी जी के नेतृत्व वाली सरकार बनी। हाई स्कूल इंटरमीडिएट का शिक्षा सत्र इन्हीं की सरकार में शुरू हुआ और एग्जाम भी इन्हीं की सरकार में हुआ। बच्चे परीक्षा छोड़ रहे हैं तो सदन में इनके मंत्री बड़ा पीठ थपथपा रहे हैं कि देखिए इतना दहशत हमारी है। एक टीचर अगर साल भर में कोई सस्पेंड हुआ हो तो बताइए सरकारी स्कूलों का, हाई स्कूल इंटर का। मॉनिटरिंग करोगे नहीं, पढ़ाओगे नहीं, जबरन चाहते क्या है कि गरीब का बच्चा हाई स्कूल इंटर कर जाएगा तो कल खड़ा होकर यहीं नौकरी मांगेगा। तो इसलिए आप पढ़ाते नहीं हो। ये जिम्मेदारी सरकार की है कि पहले हम अच्छी शिक्षा दें। और आप रिकॉर्ड निकाल के देख लीजिए, पूरे उत्तर प्रदेश में सरकारी विद्यालयों के बच्चों ने ज्यादा से ज्यादा परीक्षाएं छोड़ी हैं, प्राइवेट वालों ने कम छोड़ी। तो ये सरकार की कहीं ना कहीं तो नाकामी, लेकिन अपनी पीठ थपथपाते ऐसे करते कि हमारे देखिए दहशत में हम इतनी अच्छी शिक्षा दे रहे हैं कि कौन सी अच्छी शिक्षा, हम पढ़ाए नहीं किसी को। जब किसी टीचर को, हम तो कहते हैं बच्चे अगर छोड़ रहे हैं तो कुछ कुछ टीचर भी छोड़ रहे हैं कि हम नौकरी छोड़ रहे हैं, योगी जी के दबाव में इतना ज्यादा सख्ती कर दिया पढ़ाने के लिए। तो हर तरह से तो कुछ समझे ना नौजवान के लिए, ना किसान के लिए, ना गांव के लिए। गांव के हालात हैं, काम नहीं कर सकते हो आप। हमारी बाराबंकी विधान, पूरे जनपद में छह विधायक हैं, पांच भाजपा के हैं, एक हम अकेले हैं। बहत्तर लाख रुपया हम लोगों को पूर्वांचल निधि का मिलता है, लखनऊ वालों को नहीं मिलता है, इधर पूर्वांचल में मिलता है हम लोगों को, हर विधायक को बहत्तर लाख। पांच बार फाइल कमिश्नरी से लौटी है, एस्टीमेट बना के हम लोगों ने दिया। अभी मुझे तो उम्मीद है कि पैसे लैप्स हो जाएगा, जाने कौन कौन से इंजीनियर से, ए डीपीआरओ से, और ये समझ लीजिए पीडी से, सीडीओ से, सभी से, भाई कोई एक ऐसा अधिकारी बता दीजिए जिसके हाथ से आप लोग एस्टीमेट बनवा दीजिए। वो पक्ष विपक्ष विपक्ष की बात हम नहीं करते, उनके भी विधायकों के एस्टीमेट लौट के आते हैं, हमारे भी लौट के आते हैं बार बार। क्या मनसा है? काम करेगा इंजीनियर, फाइल जाती कमिश्नर तक पास होने के लिए, बाराबंकी के सारे जिले के अधिकारी, सक्षम अधिकारी वहां तक फाइल बना के भेज देते हैं, वहां से स्वीकृति नहीं मिलती। मार्च आ रहा है, मार्च में पैसा लैप्स हो जाए। तो ये इनकी सोच है, जाने क्या चाहते हैं।
अभी सरकार ने एनसीईआरटी इंग्लिश मीडियम प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूलों के लिए किया है, लेकिन दुनिया जानती है कि इंग्लिश पढ़ाने के लिए प्राइमरी स्कूलों में मास्टर तो तब आएगा जबकि पांचवें क्लास तक को पढ़ाने के लिए पांच भी टीचर उसमें नहीं है। तो इस तरफ से विपक्ष क्या ऐसी बात विधानसभा में उठाएगा?
विपक्ष का सोचना है कि जब हमारी नींव मजबूत होगी, विपक्ष का क्या हम सबका सोचना होना चाहिए और है भी कि जब हमारी नींव मजबूत होगी तभी हमारी बिल्डिंग और हमारा घर, हमारा मकान हमारा अच्छे से खड़ा होगा। शिक्षा का स्तर आप बेहतर देख रहे हो। शिक्षा के स्तर के हालात ये हैं कि गांव मुख्यालय से दूर अगर कोई स्कूल है 50-60 किलोमीटर पे, तो वहां पे बच्चे 300 पढ़ा रहे हैं शिक्षा मित्र। शहर के किनारे अगर कोई स्कूल है, बच्चे हैं 12, टीचर हैं 16। सबसे पहले तो ये सुधार होना चाहिए कि हर विद्यालय खुले और वहां तक एक ही शिक्षक सही पहुंचे। और शिक्षा के मामले में तो कुछ बताना ही नहीं है। इनकी सोच ये शिक्षित करने की नहीं है देश को न प्रदेश को, इनकी सोच है दबे कुचले बने रहो, जो हम जुमले फेंकें उस जुमले पर आप काम करते रहो। पूछो कैसे आप, हमारी सरकार थी, माननीय अखिलेश यादव जी ने एक लाख बहत्तर हजार लगभग शिक्षा मित्रों को एक अच्छा सहयोग करते हुए और बड़ा दिल दिखाते हुए उनको पैंतीस हजार लगभग तनख्वाह देने का काम किया था। मानदेय समझ लीजिए चाहे तनख्वाह कह लीजिए। सरकार आई, इस सरकार ने इतने ज्यादा शिक्षकों के किनारे कर दिया। और बार बार जब सदन में बात उठती है कि बड़ा दिल करिए, आप राजा हो, आप सरकार हो, आप कोई इनके लिए संशोधन कर लीजिए संविधान में, बिल में, तो उधर से जवाब मिलता है कि कोर्ट ने कहा है। तो हमारा उनसे पूछना यह है कि एक प्रदेश है अपने देश में जहां जलीकट्टू नाम का एक खेल होता था। जलीकट्टू रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश किया था, वहां की सरकार ने आज तक रोका नहीं है। उस जलीकट्टू में जाने जाती हैं, इंसान मरते हैं, और वहां की सरकार ने प्रथा ना बंद हो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट की परवाह नहीं किया। आज भी चल रहा है, हर साल चल रहा है। और यहां उत्तर प्रदेश की सरकार एक लाख बहत्तर हजार शिक्षा मित्रों के लिए पूरी तरह से कोर्ट का बहाना, कोर्ट ने कहा है, कोर्ट ने कहा है, यही सदन में जवाब देती है। कितना गलत है। तो इससे ये बिल्कुल पूरी तरह परिलक्षित होता है कि ये चाहते ही नहीं शिक्षा का स्तर उठे। गांव के बच्चे हिंदी तो पढ़ा नहीं पाएंगे, अंग्रेजी की क्या बात करते हैं आप? अंग्रेजी नहीं, हिंदी नहीं पढ़ा पाएंगे।
नहीं, जब सरकार बदलने के बाद बहुत से देहात क्षेत्रों में ये देखने में आया कि जो पुराने ब्लॉक प्रमुख थे वो हटा दिए गए, जिला पंचायत के अध्यक्ष थे वो भी हटा दिए गए, तो कहीं ना कहीं इससे देहात की राजनीति में रंजिश का माहौल भी आप मानते हैं?
नफरत फैलाना इनकी शुरुआत की आदत है, हमेशा ही तो हुआ है और नफरत फैला रहे हैं। आज बताइए, पहले हिंदू मुसलमान बटा, फिर पिछड़े पिछड़े बटे, और इस बार तो दलित दलित बांट दिया।
बांटना इन, इन, इनके सबसे बड़ा काम है और बांटना सबसे बड़ी कला है, वही कला इनको आ गई है, इसीलिए ये सत्ता में बैठे हैं। केवल बांटना कला है और ये कला इनको बहुत अच्छी तरह से आती है। ध्यान भटकाना, बांटना, जाने कौन कौन सी चीज। कहा पंद्रह लाख रुपया गांव वालों को मिले, बेचारे लाइन लगा के खड़े रहे, बैंक में खाता खोल दिया, पंद्रह लाख तो नहीं आए, बीस हजार करोड़ तो अभी जल्दी चले गए <laughs> हिंदुस्तान के। ऐसे अगर देखा जाए तो हमारी समाजवादी सरकार चल रही थी, आपने कहा भी पचपन लाख लोगों को पेंशन दिया जा रहा था, पांच सौ रुपया महीना, छह हजार साल हुआ। हम जनता का पैसा जनता को लौटा रहे थे किसी बहाने से। एक साल हुआ है, सारी योजनाएं बंद बंद कर दीजिए आपकी सरकार। लेकिन कम से कम ये तो सदन को और जनता को बताइए, हमने तो सदन में उस दिन पूछा, जवाब नहीं दिया इन लोगों ने। हम तो फिर आज कह रहे हैं आपके माध्यम से कि सरकार को बताना चाहिए कि पचपन लाख परिवारों में जो रोका गया है पेंशन, वो पैसा कहाँ गया। जो जो माननीय अखिलेश यादव जी के जमाने की योजनाएं बंद की गई हैं, उनके पैसे से उन्होंने कौन सा काम किया है, तो कुछ जवाब नहीं मिलता। इतना पैसा एक साल नहीं तो ग्यारह महीने से ज्यादा दिन हो गए भैया, हमको तो नहीं लगता। आप कुछ बता दीजिए कि कौन सा एक काम किया इन्होंने जनता के हित में, कौन सी योजना चलाई।
जैसे ग्राम पंचायत की हम बात करते हैं तो ग्राम पंचायत का चुनाव काफ़ी महंगा तो है ही, साथ साथ ज़्यादा दुश्मनी का भी माना जाता है। आजकल देखने में यह आता है कि जो प्रधान जीत गए और जो हार गए उनके बीच में ऐसी रंजिश चल रही है कि शिकायतों का दौर जारी रहता है। नियम के अनुसार बताया जाता है कि दस रुपए के शपथ पत्र पर ही जनप्रतिनिधि की शिकायत होगी, लेकिन आज के समय में एक रुपए के पेपर पर शिकायत होती है। अगर दोषी पाया गया आदमी तब तो कार्रवाई हो गई जनप्रतिनिधि पे, लेकिन अगर वो शिकायत झूठी पाई जाती है तो शिकायतकर्ताओं पे कार्रवाई नहीं हो रही।
शिकायतकर्ताओं पे कार्रवाई नहीं हो रही, सबसे बड़ी बात तो एक। दूसरा सबसे बड़ा क्या है कि हर चीज तो ऑनलाइन है, और जब ऑनलाइन करने के बाद लेखपाल के पास कोई जाता है कि निवास, आय, जाति, ये बना दो वो बना दो, बगैर जाए कोई बनता उनता नहीं ऑनलाइन। तो जो काम एक रुपए कागज में हो जाता था तो पहले तो वो ऑनलाइन कराता है वहां
जनसेवा।
जनसेवा केंद्र पे, और उसके बाद वहां जाए प्रसाद चढ़ावे, और अगर कोई मृत्यु सर्टिफिकेट भी बनावे और किसी के बाप मर गए हों तो आप यकीन कर लीजिए कि बीघे के हिसाब से अधिकारी आजकल पैसा जुड़वा के बताते हैं उससे। अभी हमारी बाराबंकी में एक व्यक्ति के बाप मर गए, विकलांग था, डीएम साहब जनता दर्शन बैठे थे। अब वो आया, उसने कहा, साहब, हमारे पिताजी मर गए थे, मृत्यु सर्टिफिकेट नहीं बना रहा है कर्मचारी। डीएम साहब ने कहा, विकलांग कल्याण अधिकारी, इसको जाके एक ट्राईसाइकिल दे। उसने कहा, साहब, साइकिल नहीं मांगने आए, हमारी जमीन हमारी नहीं नाम आ रही पिताजी के मरने के बाद, और अभी समय कमे हुआ है, अभी बन जाएगा। तो फिर डीएम साहब ने कहा, इसको पेंशन भी बंधवा देना। तो गांव वालों ने कहा, साहब ये सवाल नहीं है, उससे कर्मचारी ने पैसे मांगे हैं। उन्होंने कहा, मैं समझ रहा हूं, लेकिन आज तक उसको अभी मृत्यु सर्टिफिकेट नहीं मिला। देवा ब्लॉक के पीड़ गांव का मामला है। इसी तरह से अगर आप बता दीजिए कि कोई भी काम, एक रुपए और दस रुपए की तो बातें छोड़ दीजिए, कोई सुनने उनने वाला नहीं है। उनकी पार्टी हम तो सदन में कह देते हैं कि दिल पे हाथ रख के विधायकों से अकेले अकेले योगी जी पूछ लीजिए, इनका दर्द क्षेत्र में क्या है, जनता इनसे क्या पूछती है। गांव की बात पे आप फिर आ जाइए अगर, तो पशुधन, ग्रामीण आदमी का पशुधन बहुत बड़ा धन माना जाता था। गरीब आदमी एक आध गाय, ये वो भैंस पाल के, बकरी पाल के। जब से हालात इतने बुरे हुए हैं कि इनकी सरकार बनी है, तो देसी गाय आप बाजार में नहीं उतार सकते हो, बाजार वाला उतारने नहीं देगा। तो पशुधन कहाँ रह गया? हमने तो कहा था, आज भी कह रहा हूं आपके माध्यम से कि पशुधन मंत्रालय ही बंद हो जाना चाहिए, पशुधन विभाग ही खत्म होना चाहिए। जब गांव वाला पशुधन क्या है फिर? हमारी गाय नहीं है पशुधन, हमारा बछड़ा नहीं है पशुधन। हम इस पक्ष में नहीं है कि गौ माता काटी जाए, हमारी भी माता, हम भी हिंदू हैं और हम रोज पानी चढ़ाते हैं गाय पर, मंदिर है घर में। हम नहीं चाहते कि गाय कटे, जो प्रतिबंधित जानवर है कटे, उस पर हम पूरी तरह सरकार के साथ खड़े हैं, जनता के साथ खड़े हैं। लेकिन हम अपना पशुधन बेचने का योगी जी के दरबार में लेके जाएंगे। कौन सा ऐसा जगह है जहां पे अपनी गाय बेचे? तो किसान मरा जा रहा है, गांव की स्थिति यही हालात है। और आप यकीन कीजिए आने वाले समय में इतनी नफरत फैलाई जाएगी, इतनी नफरत फैलाई जाएगी कि गृह युद्ध बहुत करीब है हिंदुस्तान के अंदर।
आपकी योजनाएं बंद कर दी गई, अगर दोबारा से आपकी सरकार आती है 2022 में तो इन योजनाओं को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री माननीय अखिलेश यादव जी कितने गंभीर हैं इस समय?
माननीय अखिलेश यादव जी की सोच के बारे में आपको तो कुछ बताने की जरूरत नहीं है, आपसे ना कुछ छिपा है। माननीय अखिलेश जी की सोच ने जो साबित करके दिखा दिया है, जितनी योजनाएं चल गई हैं जनता के हित की, चाहे सिंचाई हो, चाहे एम्बुलेंस चलना हो, चाहे दस नब्बे हो, इनसे व्यक्तिगत किसी न किसी का जुड़ाव लगाव रहता था। किस रफ्तार से हम लोगों ने विकास किया है, कौन तर, किस तरीके से हम लोगों ने काम किया, माननीय अखिलेश जी की सोच के बारे में क्या बताना। तेईस महीने में आगरा एक्सप्रेसवे बना दिया, बना दें, हमने तो सदन मांग उठाई, हमारे पास विजुअल है, सदन में मांग उठाई थी कि आप पूर्वांचल एक्सप्रेस बना दीजिए, एक्सप्रेस वे इतने ही समय में। आपकी तो दोनों जगह सरकार, हमारी तो एक जगह थी। तो माननीय अखिलेश यादव जी की सोच और विजन केवल गांव गरीब के लिए, व्यापारी के लिए है, नौजवानों के लिए है, छात्रों के लिए है, हर ओर से, हर तरफ आप देख रहे थे कि हर जगह चल रहा था। अभी आप इनकी सोच देख लीजिए, यूपी समिट हुआ है, आपके माध्यम से पूरी खुले तौर पर कहना चाहता हूं, देख लीजिएगा, सरकार इनकी टाइम पूरा कर जाएगी। यूपी समिट वाले जितने आए थे टाई वाई लगा के, एक भी काम शुरू नहीं होगा। शुरू होगा कौन सा? अंबानी जी का जियो नेटवर्क हर गांव में पहुंचा देंगे। क्या मिलेगा इससे जनता को? और दो पैसे घर में बचे हैं, नेट देखने के चक्कर में बच्चे अपना डलवाते रहेंगे। और कोई भी, मुझे नहीं लगता कि कोई भी विकास कर, क्यों सोच नहीं विकास पर। माननीय अखिलेश यादव जी की सोच और विजन, उनका नजरिया, उनकी कार्यशैली आप लोग देख चुके हैं। अब आने वाले भविष्य के लिए हमसे बेहतर आप जानते हैं।
मनरेगा योजना की बात कई ग्राम प्रधानों से हमने करी गांव में, वो कहते हैं कि कम मजदूरी है इसलिए नहीं मिल पाते। फिर हमने मनरेगा के मजदूरों से बात करी तो उनका ये कहना था कि एक सौ पचहत्तर रुपए के लिए हम क्यों जाएं जब हम साढ़े तीन सौ रुपया कमा लेते हैं। तो इस मांग को लेकर समाजवादी पार्टी आगे क्या कदम उठाए?
मनरेगा योजना में वास्तव में पैसा कम है, महंगाई बढ़ी है, हर तरफ से महंगाई बढ़ी। गैस सिलेंडर 460-70 का था 2014, आज क्या भाव है? डीजल पेट्रोल का दाम कहाँ था? इसी तरह अन्य चीजें हम देख लें तो मनरेगा का मजदूर सबसे ज्यादा दोषी वही है क्या? गरीब आदमी। मनरेगा की मजदूरी तो मजदूरी तो इस हिसाब से सरकार को करनी चाहिए कि जो बाजार भाव है, मजदूरों के लिए कौन सा रेट है, बाजार भाव के हिसाब से संशोधित करते रहना चाहिए। और ये मांग है हमारी केंद्र, केंद्र की सरकार से कि कम से कम मनरेगा की मजदूरी साढ़े तीन चार सौ रुपये से कम होनी ही नहीं चाहिए। और हम तो केवल रेट की बात नहीं रखते हैं, जिस हिसाब से पता चला नोएडा के किनारे लखनऊ में मजदूरी महंगी है, बिहार के बॉर्डर पे किनारे वहां कुछ सस्ती है, तो आप जिले वाइज या मंडल वाइज घटा बढ़ा लीजिए, लेकिन इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए कि एक सौ पचहत्तर मजदूर नहीं मिलते प्रधानों को, क्या करें प्रधान? और सबसे बुरा कार्यकाल अगर बीता है तो प्रधानों को इस समय बीत रहा है। बहुत से प्रधान जब मिलते हैं तो कहते हैं भैया आगे जीतने कोई संभावना नहीं, और आप हमसे बेहतर उनसे मिल चुके हैं, काम की पूरी रफ्तार रुकी पड़ी, काम करना नहीं चाहते, अधिकारी डरते हैं। अब डर, डरना यही हुआ कि स्वेटर आप देख लीजिए, पैसा था, संसाधन थे, सब कुछ था, कल में तो चलनी थी, जाड़ा बीत गया, स्वेटर धीरे धीरे गए वहीं से जहां से जाने चाहिए। होना ये चाहिए था कि यहां से योजना बनती। तो ये लोग केवल जुमले दिखाते रहेंगे कि हम ये देंगे, आज आप आए हो, आपके साथ हम बैठे हैं, आपके घर जाएं और एक दिन आप हमको कुछ बढ़िया चीज़ खिलाओ, उसके बाद तो ऐसी चीज़ अगली बार आओगे तो खिलाएंगे विधायक जी कि आपने जीवन में कभी सोची नहीं होगी, तो हमारे बार बार मन होगा कि कब इनके घर जाने का मौका मिले। वही काम कर रहे हैं, इनकी सोच वही है कि आने वाले समय के लिए क्या देंगे। पीछे का तो देख चुके हैं, चार साल से उनको ज़्यादा हो गया, ग्यारह महीने से ज़्यादा इनको हो गया।
तो अब जैसे विकास कार्यों की बात आती है तो ग्राम पंचायत को जो भी विकास के कार्य दिए जाते हैं वो नो प्रॉफिट नो लॉस पे होते हैं। अगर किसी चीज का विकास कार्यों में जैसे सीमेंट का ही भाव बढ़ गया तो ग्राम प्रधान या ग्राम पंचायत उस चीज को एस्टिमेट में नहीं जोड़ पाती, जबकि अन्य काम जो होते हैं उसमें एस्टिमेट जो है वो बाद में भी बढ़ाया जाता है। तो कहीं ना कहीं ग्राम पंचायत इस मामले से भी विकास के कार्यों में पिछड़ रही है।
सबसे बड़ी बात है, बाराबंकी के बता दें, ढाई सौ रुपये उनका सीमेंट का शेड्यूल रेट है। ईंटा जब महंगा था, सात हजार रुपये रेट था प्राइवेट का, तब सरकार ने बढ़ाया था। ईंटा रेट गिर गया, उन्होंने घटा दिया, सीमेंट का रेट घटा दिया। गिट्टी का बढ़ाया नहीं, मोरंग का बढ़ाया नहीं, प्रधान क्या करे? प्रधान तनख्वाह कितनी होती? माननीय मुलायम सिंह, माननीय अखिलेश यादव ना होते तो प्रधानों को शायद पाँच सौ रुपया पहले मिलता था। धीरे धीरे दो तीन बार सरकार बनी,
2500 मिलते थे, तीन हो गए थे,
बढ़ा है, अब तीन साढ़े तीन हमारी सरकार में हुए। इनको तो प्रधानों का मतलब नहीं, प्रधान को इतना कम पैसा मिलता है।
तीन हजार पाँच सौ।
और प्रधान के गांव में अगर किसी का बच्चा होने वाला, किसी के सांप ने काट लिया, किसी के बिच्छू ने काट लिया, किसी के सर पे डाल गिर गई है, किसी के ईंटा लग गया है, किसी की ठोकर लग गई है, तो प्रधान सबसे पहले बुलाया जाता है। तीन हजार साढ़े तीन हजार वाली तनख्वाह वाला। पहली तो बात यह है। दूसरी बात यह है कि जब आप अपना शेड्यूल रेट घटाते बढ़ाते रहते हो तो प्रधान कहाँ से बेईमानी करे, कहाँ से चोरी करे, फंसते हो रोज जांच पे जांच, जांच पे जांच। तो जांच उसकी करो जिस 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 रेट पे बाजार में भाव में कोई चीज बिक रही है उस हिसाब से वो लगाए, उसके बाद तो उसी है। प्रधान के पक्ष नहीं लेना चाहते हम, किसी की बेईमानी नहीं कराने में सहयोग करना चाहते, लेकिन ढाई सौ रुपये की सीमेंट कहीं मिल नहीं रही और आप शेड्यूल रेट ढाई सौ का रखे हुए हैं, कैसे विकास होगा? विकास परक सोचे नहीं है, केवल गोल गोल घुमाते रहिए, जैसे इन दुनिया का नक्शा होता, बैठे बैठे घुमाओ, इधर अमेरिका उधर वो, सब घूमते रहो, और जैसे घूम रहे हैं लोग बस। प्रधान कहाँ से काम करेगा?
अब विकास कार्यों की बात अगर हम कर रहे हैं तो उसके लिए रेता और बालू की सबसे पहले जरूरत होती है। ग्राम प्रधान को ऐसा कोई जरिया अभी तक नहीं दिया गया है कि आप यहां से अपने विकास कार्यों के लिए रेता बालू ला सकते हैं। अब अगर मान लीजिए प्रधान कहीं से मंगा भी रहा है तो बीच में उसे खनन का माल समझ के पुलिस पकड़ लेती है। इस बात से भी ग्राम प्रधान बड़े परेशान।
ये सवाल विधानसभा में हम लोगों ने उठाया था, तो उधर से जवाब मिला कि दस ट्राली तक आप एसडीएम या तहसीलदार को एप्लीकेशन दे दीजिए, दस ट्राली तक छूट है। लेकिन हम लोगों ने ये भी कहा, जो आपके सामने कह रहे हैं, कि हर ट्राली ग्यारहवीं ट्राली पुलिस बता रही है, हर एक ट्राली जो पकड़ेगी वही ग्यारहवीं है। तो इतनी ज्यादा कड़ाई, इतनी ज्यादा सख्ती, जब हम लोग कहते हैं कि आप खनन का रेट बहुत बढ़ा चुके हो, बहुत बढ़ गया है, तो वहां से जवाब मिलता, माने योगी जी ने जवाब दिया था सदन के अंदर, कहा कि हम राजस्व बढ़ा रहे हैं। तो राजस्व बढ़ जाए, देश के पचास साठ व्यापारी बढ़ जाएं, बाकी देश की जनता क्या होगा? राजस्व से पेट तो हमारा नहीं चलेगा गरीब किसान का। राजस्व बढ़ाने से हमारे गांव की तरक्की नहीं होगी, बच्चों की तरक्की नहीं होगी। सड़कें अच्छी बननी चाहिए, मिसाइलें होनी चाहिए, अमेरिका से अच्छी बनानी चाहिए, ये तो जुमले हुए, लेकिन गांव की स्थिति भी ऐसी होनी चाहिए। नोटबंदी और जीएसटी से देश बर्बाद हुआ है।
200 साल से ज़्यादा गुलामी हम लोगों ने काटी है हमारे पूर्वजों ने। 200 साल गुलामी के बाद सत्तर, उनहत्तर साल बाद आज़ाद हुए हमारे देश को। और नोटबंदी जीएसटी के लिए तैयार नहीं था अभी देश। सवा सौ साल होते, सवा सौ साल के बाद देश हर चीज़ बर्दाश्त कर लेता। नोटबंदी और जीएसटी सब बर्दाश्त कर लेता। और जीएसटी ही लगानी है तो कहते हैं एक देश एक कर। नारा है इनका, एक दस देश एक कर। तो यूपी में यूरिया पर काहे अलग से लेते हैं टैक्स? ये सवाल है हमारा। यूरिया पे बत्तीस रुपया बोरी क्यों ज़्यादा लिया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, जब एक देश एक कर है? इनकी तो सोच है, गरीब और अमीर रखो, बीच वाले खत्म कर दो। थोड़े दिन और रुक जाइए, मध्यम वर्गीय गायब हो जाएगा, महागरीब और महा अमीर दिखाई देगा बस हिंदुस्तान
ग्राम पंचायतों, किसानों और मजदूरों की तरफ से आप सरकार से क्या कहना चाहेंगे?
में। ग्राम पंचायतों में सबसे बड़ी बात हम आप, आपके माध्यम से सरकार से ये कहना चाहेंगे कि खाद पे सबसे बड़ी बात पूरे देश का एक रेट होना चाहिए, जैसे सब जगह कर रखा है। अभी 18 जनवरी से भी इन्होंने बढ़ाया, एनपीके पे बीस बीस जीरो पर, बारह बत्तीस सोलह पे सब पे रेट बढ़ाया, सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ रुपया बढ़ाया। एक तो ये। दूसरा, किसान के उत्पाद का मूल्य ये नहीं दे पाएँगे, लेकिन बेचने की व्यवस्था सरकार करे, कैसे बिकेगा तभी रेट बढ़ेगा। यहाँ से रेट निर्धारित कर देने से नहीं होता। 120 रुपया कुंटल वहाँ जाइए आप सेंटर पे और 120 रुपया कुंटल अलग से दीजिए, किसान खड़ा रहेगा और आपका धान तौल जाएगा। तो किसानों के लिए सरकार से सबसे बड़ी मांग है सिंचाई के अच्छे साधन किए जाएँ और जितनी ज़्यादा, अब जैसे आप बताइए किसानों के लिए कहाँ से कहाँ से दिक्कत है। कुछ चीज़ें छूट पे किसी उपकरण मिलते थे किसानों को, उन उपकरण में आप जाते कहीं ना कहीं से आपको जरूरतमंद है तो उस हिसाब से एक टारगेट जिले पे जाता है, इतना छूट मिलेगी, इतने लोगों को मिलेगी। अब उसमें इन्होंने कहा ऑनलाइन करो, ऑनलाइन करो, ऑनलाइन हो रहा है। तो एक दिन हमने डिप्टी डायरेक्टर कृषि से बात किया तो उसने कहा विधायक जी जिस तरह ऑनलाइन हो रहा है उस तरह से साठ पैंसठ सत्तर साल बाद जब आज ऑनलाइन कराओगे आप तो उसका नंबर साठ साल बाद आएगा। ये किसानों के लिए सरलीकरण होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा उनको उपकरण उपलब्ध कराए जाएं। और सबसे बड़ी समस्या जो गांव की है, सांड, गौ माता के बेटे, नंदी देवता, इनसे निजात गांव उन गांव वालों को पहले दिलाई जाए। क्योंकि मैंने सदन में रखी भी, लेकिन हमारी सूचना उन्होंने ग्राह्य नहीं की। माननीय विधानसभा विधानसभा हमारे विधान वो माननीय हृदय नारायण दीक्षित जी ने हमारी ग्राह्य नहीं की। हमने एक प्लान भी रखा था, उसमें लिख के भी दिया था। हमारा कहना यह था कि नीचे भी सरकार आपकी, केंद्र की सरकार आपकी, वन विभाग के ऐसे बड़े वन क्षेत्र हमने लिख के दिया था, ऐसे बड़े वन क्षेत्र हर जनपद में मौजूद है, पचास एकड़ सौ एकड़ के हर जनपद में। साढ़ों से दिक्कत गांववासियों को आ रही, किसानों को बहुत ज्यादा आ रही।
आप देखिए एक एक गांव में एक एक खेत में हम लोग कभी कभी उतर के खड़े हो जाते हैं, लोगों को बुला के हटवाते हैं, लेकिन यहाँ से हटाओ तो उनके खेत में जा रहा था, वो चिल्ला रहा विधायक जी ने हमारे खेत करा दिया, लेकिन दर्द होता है इसलिए करा देते हैं। हमने एक प्लान करके दिया था, सूचना लगाई थी सरकार को कि ऐसे बड़े वन क्षेत्र जो 25 50 100 एकड़ के हैं, उनमें घेरबाड़ यानी तार लगा के एक गेट लगा दिया जाए, उस पर तीन संविदा कर्मी रख दिए जाए और एक सोलर ट्यूबवेल लगा दिया जाए, छोटा सा बजट कर दिया जाए, जिससे साल में दो तीन बार रबी खरीफ जायद में ऐसे जुताई करके और बीज फेंक दिए जाएं, उसके अंदर ये सांड जो भी ले जाए अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट उसके अंदर डाल दे और तीनों संविदा कर्मी देखरेख करते रहें, बड़े आराम से सांडों से निजात मिल जाती। लेकिन सरकार ने हमारा सवाल ही ग्राह्य नहीं किया, हमारी सूचना ही ग्राह्य नहीं की। तो सबसे बड़ी चीज किसानों को सबसे पहले तो इनसे मुक्ति मिले। उत्पाद में सरकार ये ना करे कि हम खरीद, सरकार के पास कोई ये नहीं कि सरकार ये सब खरीद लेगी। तरक्की हो रही है। देश जब आज गुलामी के से आज़ाद हुआ था तब एक दो एक बीघा में दो बोरा एक बोरा अनाज पैदा होता था। संसाधन बढ़े, आज कोई नई बात नहीं है, लेकिन उत्पाद के बाद हम कह देते हैं कि हम खरीदेंगे, हम ये करेंगे। बाराबंकी जनपद से आता हूं, बहुत कोल्ड स्टोरेज, आलू बहुत खेती होती, एक कोल्ड स्टोर कोई बता दे कि कहां पे आलू खरीद के रखा गया था, सरकारी चार सौ सड़सठ रुपया वाला बोरा, और उसमें भी साइज निर्धारित कर देते हैं, तो वो कहां से साइज में पैदा करे? कोई फैक्ट्री है आलू बनाने की कि हम एक साइज का आलू पैदा करके निकालेंगे? तो किसानों की तरक्की तब तक नहीं जब तक किसानों का व्यक्तिगत रूप से कुछ ना कुछ सहयोग होना चाहिए। और ऋण माफी करने से, और करी, करी कितने लोगों की आप बेहतर जानते हो, ऋण माफी के बाद बत्तीस रुपया बोरी वसूल रहे हैं। आप यकीन कीजिए, ने-, नेट पे निकाल लीजिए, बत्तीस रुपया बोरी, गांव तीन लोग का कर्जा माफ हुआ, चालीस लोग खाद खरीद रहे हैं, तो चंदा ही तो लगा। तीन, मेरे हिसाब से साठ, अ, लाख टन यूरिया की सरकारी आंकड़ों के हिसाब से उत्तर प्रदेश में खपत है, एक सौ बीस करोड़ बोरी, बत्तीस से गुणा कर दीजिए, तीन हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपया हो गया। आप जितना भी कर्जा माफ किए हो, हर साल तीन हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपया जनता से ले रहे हो, किसानों से ले रहे हो फालतू। केवल एक यूरिया की बात कर रहा हूं, दूसरी तो अभी, अभी वो बहुत से पेस्टिसाइड्स वगैरह है, सब पे पैसा बढ़ाया है। तो सरकार किसान के लिए क्या कर रही है आप बेहतर जान रहे हो, इंसान के लिए क्या कर रही है आप बेहतर जान रहे हो, भगवान के लिए क्या कर रही है वो आप जान रहे हो। न किसान के लिए, न इंसान के लिए, न भगवान के लिए। भगवान जी को तो बैठा दिया मैदान में, अभी तक बैठे, तो किसान की कहाँ इनको सोच है।
और रोज जुमले जुमले, वो आते हैं ऐसे करते हैं, वो आते हैं ऐसे करते हैं। अब बहुत जल्दी एक मैसेज और देने जा रहे हैं, हम दो हमारे दो सबके दो, हमसे बेहतर आप जानते होंगे। बस इसी जुमले में भटकावे में, नफरत फैलाने में सरकार बनाते रहते हैं। एक योजना कोई आप बता दीजिए, आपसे पूछ रहा हूं। उज्ज्वला, सौभाग्य, सौभाग्य पे पहले इन्होंने कहा मैं तो फ्री कनेक्शन दे रहा हूं। जब हमने सदन में मुद्दा उठाया कि पचास रुपया महीना काहे के लिए चुप लिखा हुआ है पीछे से कि कनेक्शन फीस है, तब उन्होंने स्पष्ट किया कि हाँ पचास रुपया महीना देना पड़े। तब फिर फ्री काहे का? गैस सिलेंडर पे कहा उज्ज्वला योजना के अंतर्गत बहुत से लोग गांव के बेच चुके हैं सिलेंडर, छूट मिलेगी नहीं उसको तो किस्तों पर बेच रहे हैं गैस वाले। गरीब के साथ छल हो रहा है, गांव के साथ छल हो रहा है। बड़ा आदमी नहीं लेगा फ्री कनेक्शन गैस का, आपको कभी छूट नहीं मिलेगी। और बारह सिलेंडर तो छूट के मिलते थे, आप कहीं पता लगा लीजिए कितने हजार करोड़ रुपया हमारी सरकार से मांग है कि जितने लोगों की सब्सिडी आज तक नहीं गई, सरकार को उसके आंकड़े जारी करने चाहिए। जिनकी लोगों के किन्हीं कारणवश सब्सिडी नहीं गई, क्यों नहीं गई और वो पैसा कहां गया, किनके खाते में है। पहला तो एक, दूसरा कह रहे बिजली अच्छी दे रहे हैं, रेट इतना बढ़ा दिया। अब ये मोबाइल अगर आपसे कोई कहे चालीस हजार खरीद लो तो एक नहीं चार हम दे देंगे आपको। बिजली के हालात कितने बुरे हैं, जीएसटी लगा दी, उनके अधिकारी खुद नहीं जानते जीएसटी है क्या। और व्यापारियों के यहाँ रोज छापा पड़ता। हमारे अनिल अग्रवाल हैं, वो बड़े हैं विश्व हिंदू परिषद के बहुत बड़े पुराने नेता हैं, बड़े व्यापारी गोविंद राम जी के बेटे हैं, गोविंद इंडस्ट्री वालों के। जब उनके यहाँ पहुंच गई तो सड़क जाम हो गई। रोज रोज जीएसटी का है, कोई अधिकारी बुला के बैठक करा लीजिए, नहीं जानते जीएसटी पूरी तरह से क्या है, उनके अफसर नहीं जानते। पहले जीएसटी ट्रेनिंग देनी चाहिए, समय देना चाहिए कि छह महीने बाद लागू करेंगे, पहले आकर व्यापारी ट्रेनिंग कर ले। हर चीज जबरदस्ती। तो बस वही है कि गरीब को कंगाल, मध्यम वर्गीय को खत्म, बड़े आदमी को बहुत बड़ा बनाना है, इनकी सोच है। छोटों के साथ कभी ना खड़े हुए हैं ना खड़े होंगे। और आप यकीन करो, पहले वाला जमाना, वो पुरानी पीढ़ी, गुलामी से आजादी के बाद इस पार्टी ने देश के साथ क्या किया था, वो लोग मर गए, क्योंकि साठ सत्तर साल से ज्यादा उम्र अब होती होती किसी ने कुछ बचे थे तो रोक नहीं पाए, नहीं इनको कोई वोट वोट नहीं देता था। ये वही लोग हैं जब तक याद रहा। अब की बार जब जनता जागेगी और जानेगी कि वही लोग हैं, तो फिर इनको यही दिखाई देगा। क्या सोच है। भ्रमण करना अच्छी बात है, देश से बाहर जाएंगे संबंध अच्छे बनेंगे, लेकिन हिंदुस्तान की जनता से मन की बात करके रोज नहीं काम चलेगा। उधर से भी सुनो मन की बात, खुल अपनी बात ना सुनाओ, और सुनना है तो अधिकारियों के सामने ना सुनाओ, जैसे हम लोग बैठे हैं इसे भेजो बात करो आओ। किसी नेता पे, हम पहले कह चुके हैं आपसे कि किसी भी नेता पे जनता के द्वारा चुनी गई बनी सरकार पे हम लोग बोलने कोई अधिकार नहीं, उनकी अपनी सोच है। लेकिन जब किसान, नौजवान, इंसान, भगवान सभी परेशान तो बोलना पड़ेगा। ये ये हमारी ज़िम्मेदारी है, दायित्व है और जनता ने यही काम करने के लिए हमको अपनी यहाँ भेजा है विधानसभा।
तो ये थे समाजवादी पार्टी के विधायक धर्मराज सिंह जी। इनका कहना है कि यहाँ किसान से लेकर भगवान तक सभी परेशान हैं और आने वाले समय में जनता इस सरकार को जवाब देगी। पंचायतें भी किसी तरह से इन लोगों से खुश नहीं हो पा रही हैं, वहां भी विकास के काम अटके पड़े हैं। हम उम्मीद करते हैं कि किसान पंचायत की बात, गरीब आदमी की बात ये विधानसभा में उठाएंगे और कहीं ना कहीं उसका असर भी देखने को मिलेगा। अगर ऐसा होता है, ग्राम पंचायतों की दशा में सुधार आता है, तो हम अपने चैनल की इस मुहिम को कामयाब मानेंगे। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, लखनऊ।